Hello everyone, this is Rahul Bhardwaj and I welcome you all to Pathfinder. Uh, Taliban का afghanistan पे कब्जा हो चुका है और उसके काफ़ी सारे जो है कॉन्सिक्वेंसेस हैं जियो पॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इंडिया के सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसी तरह से uh, यहाँ पे ये माना जा रहा है कि यूएसए के एग्जिट होने से और taliban का afghanistan पे कब्जा होने से ये एक तरह से china के लिए uh, जो है विनिंग सिचुएशन है, china की यहाँ पे जीत मानी जा रही है। और china इस ये जो अभी जो इवेंट है, जिस तरह से यूएस ने फटाफट से एग्जिट मारा है आपका afghanistan से, और ये मैसेज यहाँ पे china के द्वारा ताइवान को भी दिया जा रहा है कि आप यूएसए के ऊपर अपनी प्रोटेक्शन के लिए निर्भर ना रहें। ओके, afghanistan का किस तरह से हाल हुआ है। तो आ, लेकिन इस ये जो आ, पूरा इशू है जहाँ पे बताया जा रहा है कि china के लिए जीत हुई है, इसका एक दूसरा साइड भी है। और इसकी अगर हम बात करें तो china के लिए बहुत कंसर्न करने वाला इशू है afghanistan में जिस तरह की सिचुएशन हो रही है। Okay, that could be a big headache for the China, specially इसका जो Belt and Road initiative है उसकी अगर हम बात करें, इसी के रिगार्डिंग ये ब्लूमबर्ग है, यहाँ पे एक आर्टिकल भी है जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से afghanistan के अंदर जो चेंज हो रहा है पूरा Taliban का जिस तरह से यहाँ पे कब्जा हो गया है, उसकी वजह से china का जो इन्वेस्टमेंट है 282 बिलियन डॉलर्स का, ये बहुत ही मासिव इन्वेस्टमेंट है। ये china का जो है पूरा खतरे में पड़ सकता है। इस पूरे डायमेंशन को हम डिस्कस करते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। PDF of the session will be available here. देखिए, china का जो प्रोजेक्ट है एक one belt one road initiative के नाम से इसे जाना जाता है। बाद में इसका नाम चेंज करके Belt and Road initiative कर दिया गया। ये प्रोजेक्ट जो शी जिनपिंग है उन्होंने 2013 में इसको अनाउंस किया। 2013 के बाद से इसे इस पर काफ़ी काम किया गया है। और यहाँ पे क्या किया जा रहा है, जो across the continents different different, जैसे एशिया है और यहाँ पे हम बात करें तो यूरोप तक जा रहा है, अफ्रीका तक जा रहा है और डिफरेंट रीजन्स है। अगर हम सेंट्रल एशिया की यहाँ पे बात करें, you have that South East Asian countries हैं, इनको ये क्या कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर से कनेक्टिविटी की जा रही है। तो ये जो आपको ऑरेंज कलर की लाइन दिख रही है, that is basically economic belt. ये क्या है, लैंड बेस्ड आपके रूट है और इसको सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है, जहाँ पे china की जो कनेक्टिविटी है सेंट्रल एशियन कंट्रीज से होते हुए आपकी यूरोप तक जा रही है। बस, और इसी तरह से आपका ये जो सी बेस्ड आपका रूट है, जहाँ पे china जो है पूरा साउथ चाइना सी से होता हुआ साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ को कनेक्ट करता हुआ इंडियन ओशन से आता हुआ आगे अफ्रीका और अपनी जो कनेक्टिविटी है यूरोप तक लेके जा रहा है। और इस इसको आपका मैरीटाइम रोड नाम दिया गया है। That is this maritime road, twenty first century maritime silk road के नाम से इसे जाना जा रहा है। तो ये china का बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट है और यहाँ पे china जो है रोडवे, आपके roadways, railways, maritime ports, power grids, oil and gas pipelines and other infrastructure projects में इन्वेस्ट कर रहा है। टोटल अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें, overall estimated investment that is 282 billion dollars. और इसी का एक आपका पार्ट है आ, जो Belt and Road इनिशिएटिव है, इसी का एक पार्ट है that is CPEC, China Pakistan economic corridor, जो china का जो वेस्टर्न रीजन है, जिनजियांग रीजन है, उससे आपका कनेक्ट कर रहा है ग्वादार पोर्ट को, ग्वादार पोर्ट को इस तरह से कर रहा है। और ये जो कुछ पार्ट है इंडिया का, जो you have that Pakistan occupied Kashmir, वहाँ से भी ये पास होता हुआ दिख रहा है। तो केवल सी पैक के अंदर ही आपका 62 बिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट किया है। और ये जो पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट है ये आपका थोड़ा सा डेंजर होता हुआ यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क फैक्टर यहाँ पे क्रिएट हो रहा है china के लिए। इस कॉन्टेक्स्ट में हम देखते हैं कि china के लिए क्यों यहाँ पे रिस्क फैक्टर है, china क्यों परेशान है। देखिए, अगर हम रिसेंट इवेंट्स की बात करें तो जुलाई के अंदर एक ब्लास्ट हुआ जहाँ पे चाइनीज़ जो बस थी वहाँ पे नो चाइनीज़ इंजीनियर्स जो है मारे गए उस ब्लास्ट के अंदर। और यहाँ पे ये जो इंजीनियर्स हैं ये दासू हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम है जिसमें काम कर रहे थे। एंड यहाँ पे पाकिस्तान की तरफ से ये जो है ब्लेम डाला गया Taliban के ऊपर। पाकिस्तान ने कहा कि afghanistan की सोइल से ये अटैक हुआ है और वहाँ पे जो Taliban है उसकी तरफ से ये अटैक हुआ है। एक और इंसिडेंट होता है उसके कुछ दिनों बाद ही, और यहाँ पे जो चाइनीज़ एम्बेसडर है जिस होटल में रुक रहे होते हैं वहाँ पे एक सुसाइड बॉम्बिंग कैरी आउट की जाती है और इसका ब्लेम जो है पाकिस्तानी Taliban पे डाला जाता है। अब आप ये दो तरह के Taliban सुन रहे होंगे, एक के अंदर क्या है afghanistan की सॉइल से जो Taliban ऑपरेट कर रहा है और दूसरा है पाकिस्तान की सॉइल से जो Taliban ऑपरेट कर रहा है। इसका रीज़न ये है कि अगर आप देखेंगे afghanistan का ये जो एरिया है यहाँ पे ये पश्तून्स हैं और बेसिकली ये Taliban को डोमिनेट करते हैं और कुछ एरिया ये पाकिस्तान का भी है जहाँ पे ये रह रहे हैं। तो china इसके अंदर जो afghanistan वाला पाकिस्तान है, afghanistan वाला जो Taliban है उसको china एक तरह से मिलिट्री पॉलिटिकल फोर्स कंसिडर करता है, जबकि पाकिस्तान में जो Taliban है उसको टेररिस्ट ग्रुप के रूप में कंसिडर करता है। तो china ने बहुत ही डिप्लोमेटिक यहाँ पे आंसर दिया जब ये दासू अटैक हुआ, जिस तरह से चाइनीज़ इंजीनियर्स मारे गए, तो china ने पूछा कौन सा Taliban. तो उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये थोड़ा सा कंसर्न करने वाला इशू है, क्योंकि अगर china वहाँ पे प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट कर रहा है और china के जो सिटीजन्स है वो वहाँ पे मारे जाते हैं, तो china के लिए इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना थोड़ा मुश्किल होगा। एक ये पॉइंट ऑफ व्यू है। दूसरा, यहाँ पे बीजिंग की तरफ से china ने जो है रिकॉग्नाइज़ किया है Taliban को, और यहाँ पे एक पब्लिक लेवल पे china ने ये इंश्योर किया कि जो Taliban के जो फाइटर्स हैं वहाँ पे ये इंश्योर किया जाए कि afghanistan की जो सॉइल है उसको china पे अटैक करने के लिए यूज़ नहीं किया जाएगा। तो इससे china की जो एंग्जाइटी है उसका पता लगाया जा सकता है कि china जो है afghanistan में जो सिचुएशन डेवलप हो रही है china उसको लेके काफ़ी ज़्यादा कंसर्न है। कंसर्न का इशू इसलिए भी बढ़ जाता है क्योंकि ये जो आपको दिख रहा है this is the capital of Xinjiang region, जैसा आप देख सकते हैं ये इंडिया है, यू हैव पाकिस्तान, ये afghanistan है।
और यहाँ पे ये जो पूरा जिनजियांग रीजन है और इसकी जो कैपिटल है that is Urumqi, ये जो कैपिटल आपको दिख रहा है जैसा हमने सी पैक में देखा था, तो ये जो उरुमची है that is this capital of Xinjiang region. तो ये आपका बहुत सेंसिटिव रीजन है china का जो जिनजियांग रीजन है। यहाँ पे अगर आप डेमोग्राफी के हिसाब से बात करोगे तो Uyghur Muslims are there, okay, और 58% यहाँ पे ऑलमोस्ट अगर हम बात करें सो अराउंड 50% के आसपास यहाँ पे वीगर्स हैं और प्रीडोमिनेंटली मुस्लिम हैं। तो अगर यहाँ पे taliban की वजह से रेडिकलाइजेशन क्रिएट होता है, इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती है, तो जिनजियांग रीजन के अंदर भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। और जिनजियांग रीजन में अगर प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो Belt and Road इनिशिएटिव है या आपका कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, क्योंकि सिक्योरिटी किसी भी प्रोजेक्ट के लिए सबसे प्राइम इंपॉर्टेंस है। इसलिए china ये चाहता है कि आपका afghanistan के अंदर स्टेबिलिटी रहे और वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो। लेकिन इस चीज़ को इंश्योर करना बड़ा मुश्किल होगा क्योंकि अफगान afghanistan के अंदर ही इन फाइटिंग की सिचुएशन क्रिएट हो गई है। Taliban के आने के बाद भी कई उसके अगेंस्ट में भी कुछ ग्रुप्स आगे आए हैं। तो ये देखने वाली सिचुएशन होगी किस तरह से आगे चीज़ें जाती है। और china ये नहीं चाहेगा कि आ, जो पाकिस्तान है वो डीस्टेबलाइज हो या इसका जिनजियांग रीजन डीस्टेबलाइज हो, जिसकी वजह से इसका जो बी आर आई प्रोजेक्ट है, Belt and Road इनिशिएटिव है, ये कॉम्प्रोमाइज़ हो। क्योंकि एक बार ऑलरेडी china को प्रॉब्लम हो चुकी है। china ने बी आर आई के अंडर में वेनेजुएला में काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया था और यहाँ पे ऑयल प्राइसेस क्रैश होने की वजह से वेनेजुएला यहाँ पे कोई भी पेमेंट नहीं कर पाया था और कोई भी china को रिटर्न नहीं मिला था। तो china का जो पैसा वहाँ पे china ने इन्वेस्ट किया वो एक तरह से आप समझ सकते हैं अभी भी वापस नहीं आया। तो एक तरह का creditor trap है जहाँ पे जो लोन दे रहा है, जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसको कोई रिटर्न नहीं मिल रहा है। तो इस तरह की सिचुएशन china नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान के अंदर क्रिएट हो, ओके। और क्योंकि अगर एक और कोई भी फेल्ड प्रोजेक्ट होता है तो china का जो प्रोजेक्ट है बी आर आई, ये जो प्रोजेक्ट है इसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगना स्टार्ट हो जाएगा। china के अंदर भी लोग क्वेश्चन करेंगे, हालांकि वहाँ पे इतनी फ्रीडम है नहीं, लेकिन china के अंदर जो शी जिनपिंग का जो मॉडल है उसके ऊपर क्वेश्चन होना स्टार्ट हो जाएगा, बी आर आई प्रोजेक्ट की सफलता पे क्वेश्चन मार्क स्टार्ट हो जाएगा। और china किस तरह से लोन देता है ये भी एक थोड़ा अलग है, क्योंकि वर्ल्ड बैंक अगर लोन दे रहा है तो जिस कंट्री को लोन देता है उसकी क्रेडिट हिस्ट्री देखता है कि इसने लोन लिया है तो वापस चुकाया है नहीं चुकाया है। लेकिन china का ऐसा नहीं है। china ये दे, देखता है कि अगर हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे तो किस तरह का हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होगी, समथिंग लाइक this. तो वो china का अपना एक इशू है। लेकिन china के अंदर जो डेवलपमेंट बैंक्स हैं वो ऑलरेडी आपके अंडर कैपिटलाइज हैं, जो भी उसके ग्लोबल कंपटीटर्स हैं, और इसके अलावा वो जो बैंक्स हैं आपके वो बनाए गए हैं बिजनेसेस को लोन देने के लिए। लेकिन अगर वही बैंक्स अगर इस तरह से फेल्ड स्टेट्स को लोन देंगे, वहाँ पे उनका पैसा अटक जाएगा, तो लोग क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे और कुल मिला के जो शी जिनपिंग है उनकी अथॉरिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है और पूरा का पूरा ये जो प्रोजेक्ट है बी आर आई प्रोजेक्ट है, इस पर भी क्वेश्चन मार्क लग सकता है। क्योंकि पाकिस्तान जो है जहाँ पे तो इन्वेस्ट किया हुआ है, afghanistan में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन afghanistan अगर डीस्टेबलाइज होता है पाकिस्तान को भी नुकसान पहुंचाएगा, जिनजियांग रीजन में भी आपकी डीस्टेबिलिटी क्रिएट होगी। पाकिस्तान ऑलरेडी वैसे ही जो है एक तरह से फाइनेंशियली डिवास्टेटिंग स्टेट के अंदर है। तीस साल में इसने तेरह बेल आउट लिए हैं, मतलब आईएमएफ से जो है इसने तेरह बार हेल्प ली है अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए। तो ये जो एक डिफरेंट साइड यहाँ पे प्लेस किया गया इस पूरे इशू का, उसमें क्या बताया जा रहा है कि अमेरिका का यहाँ से एग्जिट होना, इसका मतलब ये नहीं है कि china के लिए कोई विनिंग कंडीशन है, china के अपने चैलेंजेस हैं। और इसी को आप ये एक आर्टिकल है that is अल जजीरा, यहाँ पे भी यही मेंशन किया गया कि china यहाँ पे स्टेबिलिटी इंश्योर करना चाह रहा है, आ, क्योंकि रीज़न जो अभी हमने सब डिस्कस किए हैं वो भी है। इसके अलावा china ये भी चाहता है कि afghanistan के जो मिनरल रिजर्व्स हैं, मिनरल जो रिजर्व्स हैं उनको टैप कर सके, लेकिन उससे पहले afghanistan का स्टेबल होना ज़रूरी है, उसी के बाद कुछ यहाँ पे हो सकता है। That's all for today. Make sure that you follow me on this link to get access of the PDFs. Uh, इसके अलावा मेरी फ्री स्पेशल क्लास के लिए मुझे इस लिंक पे फॉलो कर सकते हैं। और एक आपका कल से इकोनॉमी का कोर्स शुरू हो रहा है सुबह नौ बजे, इस पर भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं जो बच्चे प्लस पे हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस आपका दो महीने का सब्सक्रिप्शन है, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का ये सब्सक्रिप्शन है, इसके लिए आप जा सकते हैं। और जीएस और ऑप्शनल के लिए आपको 45% डिस्काउंट दिया जा रहा है, जिसमें आपके वन ईयर की जो प्राइस होगी that will be around forty four thousand. Make sure you are using the code RBLIVE to get discount and personalise guidance. इसके साथ आपको काफ़ी सारी चीज़ें फ्री दी जा रही हैं। Unacademy के नोट्स जिनमें पूरा सिलेबस कवर है, आपका सब्सक्रिप्शन नेक्स्ट ईयर Mains तक वैलिड है, लोन फैसिलिटी का लिंक है, आ, दो साल उससे ऊपर के सब्सक्रिप्शन पे अश्योर आपको दिया जा रहा है। And Uh, this is uh, the fee structure. Okay, this is the fee structure and uh, you can use the code RBLIVE here. Iconic के कुछ एडेड बेनिफिट्स हैं, पर्सनल मेंटरिंग है और doubt solving, daily doubt solving है। ये आइकॉनिक का आपका फीस स्ट्रक्चर है। You can go for optional as well. Okay, optional के लिए भी आप जा सकते हैं, ये ऑप्शनल का आपका फीस स्ट्रक्चर है। एक सितंबर से आपके नए बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं जिनमें पूरा सिलेबस कवर हो रहा है, इनमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। uh, हर संडे को आपका कॉम्बैट होता है जिसके अंदर आप सिक्सटी मिनट में फिफ्टी सिक्स क्वेश्चंस करते हैं। अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो काफ़ी सारे प्राइसेस आप जीत सकते हैं, फ्री टेस्ट सीरीज का भी बेनिफिट ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best, have a great day.